प्रश्नावली आठ दशमलव एक के पार्ट वन वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक के प्रश्नों को हल किया था। आइए अब उससे आगे के प्रश्नों को हल करें पार्ट टू वीडियो में। प्रश्न संख्या दो, किसी संख्या के दुगने में आठ जोड़ने पर बत्तीस प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। तो जो हमें प्राप्त करना होता है, अज्ञात होता है, उसे हम किसी चर के रूप में मान लेते हैं। तो मान लिया कि संख्या बराबर x, जो हमें चाहिए संख्या। तो प्रश्न से, प्रश्न क्या कहता है, संख्या के दुगने में यानी 2x आठ जोड़ने पर, आठ जोड़ने पर, आठ जोड़ने पर क्या मिलता है, बत्तीस। अब ये समी, समीकरण हमें मिल गया है। इस समीकरण को हम हल करेंगे तो हमारा x का मान आ जाएगा। समीकरण के दोनों ओर हम आठ घटा देते हैं। ये हमने बाईं तरफ घटा दिया, अब ये दाहिनी तरफ। तो ये प्लस एट और माइनस एट ये कैंसिल हो गया, तो ये आ गया टू एक्स इक्वल टू, ये बत्तीस से आठ घटा देंगे तो ये आ जाएगा हमारा चौबीस। अब क्या करेंगे कि आ, इस समीकरण के दोनों ओर दो से भाग दे देंगे, तो ये टू एक्स बटा two equal to twenty four by two, तो ये हमारा आ गया x equal to twelve. अर्थात इसलिए अभिष्ट संख्या अभिष्ट संख्या बराबर बारह। प्रश्न संख्या तीन, किसी संख्या की एक तिहाई में पांच बटा दो घटाने पर तीन बटे दो प्राप्त होता है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। तो आइए इसे हल करते हैं।
मान लिया कि अभिष्ट संख्या जो हमें चाहिए बराबर x। तो प्रश्न से आ, संख्या के एक तिहाई में यानी एक बटा तीन इंटू एक्स एक तिहाई हो गया। आ, में पांच बटा दो घटाने पर पांच बटा दो घटा दिए तो हमें प्राप्त होता है तीन बटा दो। आइए इस समीकरण को हल करते हैं। तो एक बटा तीन एक्स यानी एक्स बटा तीन। अब ये क्या करेंगे कि समीकरण के दोनों ओर हम पांच बटा दो जोड़ देंगे। तो यहां आ गया माइनस पांच बटा दो जोड़ पांच बटा दो बराबर तीन बटा दो जोड़ पांच बटा दो। तो ये माइनस पांच बटा दो और ये प्लस पांच बटा दो ये कैंसिल हो गया। तो यहां आ गया x बटा तीन is equal to आठ बटा दो। ये तीन बटा दो जोड़ पांच बटा दो ये हो गया हमारा आठ बटा दो। अब क्या करेंगे, समीकरण के दोनों ओर ती, आ, तीन से गुना कर देंगे। ऐसा क्यों करेंगे कि ये हर में तीन है उसे कैंसिल करना है। तो ये गुना तीन और ये आठ बटा दो गुना तीन, तो ये तीन और ये तीन कैंसिल हो गया और ये बच गया x is equal to, ये दो से आठ हम कैंसिल करेंगे तो चार आ जाएगा और चार तिहाई बारह, ऐसे करके दिखा देते हैं, दो चौके आठ और चार तिहाई बारह। तो x का मान हमारा आ गया बारह, अर्थात जो हमारी अभिष्ट संख्या है बराबर बारह। प्रश्न संख्या चार, दो संख्याओं का योग पैंतीस है, यदि एक संख्या दूसरी संख्या से पांच अधिक है तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। मान लिया कि छोटी संख्या दोनों में से एक छोटी होगी एक बड़ी होगी, तो आ, ये छोटी संख्या, तो छोटी संख्या बराबर x, इसलिए आ, दूसरी बड़ी संख्या या बड़ी संख्या, इन दोनों में से जो बड़ी संख्या है वो क्या है, पांच अधिक है, ये जो है बड़ी संख्या है पांच अधिक है, तो ये x plus five. दो संख्या का योग पैंतीस है, एक संख्या दूसरी संख्या से पांच अधिक है, तो अर्थात एक छोटी है और एक बड़ी है, तो जो छोटी संख्या है वो हमने मान लिया x और जो बड़ी संख्या है वो x plus five.
प्रश्न से आ, प्रश्न में क्या कर रहे हैं, दोनों संख्याओं का योग 35 है, तो आइए दोनों को जोड़ देते हैं, x plus x plus five equal to thirty five. तो ये हो गया two x plus five equal to thirty five. अब समीकरण के दोनों ओर हम पांच घटा देते हैं, तो two x plus five minus five equal to thirty five minus five. तो ये प्लस फाइव और माइनस फाइव ये कैंसिल हो गया, तो हमारा बच गया two x equal to thirty. अब दोनों ओर हम दो से भाग दे दे रहे हैं, two x by two equal to thirty by two. तो ये हमारा आ गया x का मान x equal to fifteen. अर्थात पहली जो संख्या है, जो पहली संख्या है, दो संख्या थी, तो पहली जो छोटी संख्या है, पहली संख्या बराबर पंद्रह, और जो दूसरी संख्या है, एक और संख्या है, दूसरी संख्या तो वो पांच ज्यादा है इससे, पंद्रह पाँच, पंद्रह जोड़ पाँच बराबर बीस। तो एक संख्या हमारी पंद्रह है और दूसरी बीस है। प्रश्न संख्या पांच, तीन लगातार पूर्णांकों का योग इक्यावन है, पूर्णांक ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पहली पूर्णांक ये है x, तो दूसरी पूर्णांक चूंकि लगातार है तो ये दूसरी होगी x plus one, और तीसरी ये x plus two, लगातार है इसलिए ऐसा होगा। आ, प्रश्न से, लेकिन प्रश्न क्या कह रहा है कि तीनों का योग इक्यावन है, तो आइए इसे जोड़ देते हैं, x plus x plus one plus x plus two equal to fifty one. तो ये हो गया हमारा x plus x plus x three x, और ये one plus two three equal to fifty one. अब समीकरण के दोनों ओर हम तीन घटा देते हैं, तो three x plus three minus three equal to fifty one minus three. तो ये प्लस थ्री और माइनस थ्री कैंसिल हो गया, आ, तो हमारा ये आ गया Three x equal to ये फोर्टी एट। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम तीन से भाग दे दे रहे हैं। Three x by three equal to forty eight by three, तो ये हमारा आ गया x equal to sixteen. तीन से हम फोर्टी एट को काटेंगे तो सिक्सटीन आएगा। तो हमें पहली पूर्णांक मिल गई, इसलिए पहली पूर्णांक ये हो गई सोलह, दूसरी एक जोड़ देने से मिल जाएगी। दूसरी पूर्णांक यहां देखिए x plus one है तो x के जगह हम सोलह रखते हैं, तो सोलह प्लस एक, तो ये आ गया सत्रह। और तीसरी पूर्णांक ये सोलह प्लस दो इक्वल टू अट्ठारह। तो इस तरह से हमें तीनों पूर्णांक मिल गई। प्रश्न संख्या छह, छह के तीन लगातार गुणजों का योग 144 है, गुणजों को ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि छह का पहला गुणज जो हमें चाहिए बराबर x, तो दूसरा गुणज कितना हो जाएगा, लगातार है x plus छः, और तीसरा गुणज, तीसरा गुणज हो जाएगा x plus बारह। तो प्रश्न से प्रश्न क्या कहता है आ, कि तीनों का योग 144 है, तो आइए जोड़ देते हैं x plus x plus six plus x plus twelve equal to one forty four, या यहां पर x plus x plus x three x हो गया, और ये छह और बारह ये हो गया अट्ठारह इक्वल टू एक सौ चौवालीस। अब समीकरण के दोनों ओर हम अट्ठारह घटा देंगे
तो three x plus eighteen minus eighteen equal to one forty four minus eighteen.
तो ये plus eighteen minus eighteen cancel हो गया, तो ये हमारा आ गया थ्री एक्स इक्वल टू एक सौ चौवालीस से अट्ठारह घटा दीजिए एक सौ छब्बीस। अब समीकरण के दोनों ओर हम तीन से भाग दे दे रहे हैं, तो थ्री एक्स बाई थ्री और एक सौ छब्बीस बटा थ्री, तो ये हमारा आ गया x equal to बयालीस। तो पहला गुणज हमें मिल गया, इसलिए पहला गुणज ये हो गया बयालीस, ये दो है बयालीस। दूसरा गुणज बयालीस जोड़ छः, देखिए x plus छः है तो यहाँ बयालीस जोड़ छः ये अड़तालीस। और तीसरा गुणज तो ये हो गया बयालीस प्लस बारह, तो ये हो गया चौवन। तो हमें तीनों गुणज मिल गए। प्रश्न संख्या सात, दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात पांच है और उनका अंतर इक्कीस है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पहली संख्या या एक संख्या, पहली संख्या बराबर टू एक्स, तो दूसरी संख्या हमारी है फाइव एक्स, और प्रश्न से इनका अंतर है इक्कीस, तो बड़ी तो निश्चित रूप से ये होगी फाइव एक्स, तो हम इनका अंतर लेते हैं फाइव एक्स घटाओ टू एक्स इक्वल टू इक्कीस। तो फाइव एक्स से टू एक्स घटाते हैं तो ये आ जाता है थ्री एक्स इक्वल टू इक्कीस। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम तीन से भाग दे दे रहे हैं, तो three x by three equal to twenty one by three, तो हमारा x का मान आ जा रहा है सात। इसलिए हमारी जो पहली संख्या है वो है टू एक्स यानी टू इंटू सेवन, तो ये हो गया चौदह। और दूसरी संख्या ये है फाइव एक्स यानी फाइव इंटू सेवन अर्थात थर्टी फाइव।